Hello friends, welcome back to my YouTube channel the Vani classes. इस वीडियो में मैं आपके साथ ब्लॉक टीचिंग का एक और लेसन प्लान शेयर करूंगी जिसका टॉपिक है परासरण यानी कि ऑस्मोसिस। इससे पहले भी मैं आपके साथ बहुत सी लेसन प्लान्स की वीडियोस शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आपको वो चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी और उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आपको वो देखनी है तो आप उनको वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। शुरू करते हैं ये वीडियो, बट उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आगे मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं लेसन प्लान्स या फिर बीएड से रिलेटेड तो उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं ये लेसन प्लान। तो ये लेसन प्लान लाइफ साइंसेस का है। जैसे कि आपको पता है कि सबसे पहले हमें कोई भी लेसन प्लान लिखना होता है तो उसके ऊपर हम इस तरह से एक बॉक्स बनाते हैं जिसमें हम कुछ डिटेल्स फिल करते हैं, जैसे छात्राध्यापिका का नाम, रोल नंबर, अनुक्रमांक जो है वो, कक्षा, जिस कक्षा का आप लेसन प्लान लिख रहे हो तो ये नाइन्थ नवमीं कक्षा का लेसन प्लान है। विषय, तो इसका विषय है जीव विज्ञान यानी कि लाइफ साइंसेस। उप विषय वो है परासरण यानी कि ऑस्मोसिस। टाइम लिमिट्स में अवधि होगी thirty to thirty five minutes. दिनांक, जिस डेट को आप लेसन प्लान डिलीवर कर रहे होगे वो, और आपके टीचर का नाम। तो इसके शिक्षण बिंदु हैं यानी कि टीचिंग पॉइंट्स जो हम आज इस लेसन में करवाएंगे बच्चों को। सो वो है परासरण, फिर उसके हम टाइप्स देखेंगे, वो है अल्प परासरण, सम परासरण और थर्ड is अति परासरण। देन हमारे अनुदेशनात्मक उद्देश्य होंगे यानी कि इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स की शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंत में विद्यार्थी सक्षम होंगे। फर्स्ट वन इज परासरण को परिभाषित करने में, सेकंड अल्प परासरण का अर्थ बताने में एंड थर्ड इज सम परासरण और अति परासरण को समझाने में। तो ये थे हमारे इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव। उसके बाद हम लिखते हैं शिक्षण सहायक सामग्री, जो भी हमारी टीचिंग एड्स होती हैं वो, जैसे श्यामपट्ट, चौक, झाड़न, चार्ट, संकेतक, जो भी आप यूज़ करोगे उनको आप यहाँ पर लिखोगे। देन हम करते हैं पूर्व ज्ञान परीक्षण यानी कि प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग कि बच्चे को जो आप पढ़ा रहे हो उसके बारे में कितना नॉलेज है। तो छात्राध्यापिका पूर्व ज्ञान परीक्षण हेतु विद्यार्थियों से निम्नलिखित प्रश्न पूछेगी। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज, जल में भिगोने के बाद किशमिश में क्या अंतर आता है? तो आप बच्चों से पूछोगे कि जल में जब हम किशमिश को भिगोते हैं तो उसमें क्या अंतर आता है, तो बच्चे ये आंसर देंगे कि किशमिश जल में फूल जाती है। सेकंड इज, जल किशमिश के अंदर कैसे जाता है? तो बच्चे इसका आंसर देंगे अगर उनको पता होगा तो। देन थर्ड, परासरण क्या है? आप क्वेश्चन पूछोगे कि परासरण क्या है, तो बच्चों को इसका आंसर नहीं आएगा। फिर आप अपने जो भी आपका टॉपिक है परासरण, उसकी आप घोषणा करोगे। तो उपविषय की उद्घोषणा में लिखेंगे हम कि छात्रों से पूछे गए अंतिम कुछ प्रश्नों का संतोषजनक उत्तर न मिलने पर छात्राध्यापिका उपविषय की उद्घोषणा करते हुए, तो बच्चों आज हमारे पढ़ने का उपविषय है परासरण।
देन हम प्रस्तुतिकरण यानी कि प्रेजेंटेशन करेंगे तो उसमें हम इस तरह से कुछ लिखेंगे कि हम पहले तो हम फोर बॉक्सेस बनाएंगे। सो फर्स्ट कॉलम जो होगा उसमें विषय वस्तु जो हमारा टॉपिक होगा वो, देन सेकंड छात्राध्यापिका कार्यकलाप जो भी प्यूपल टीचर एक्टिविटी होगी वो इस कॉलम में लिखेंगे। देन थर्ड छात्र कार्यकलाप जो भी प्यूपल्स की बच्चों की एक्टिविटी होगी वो इसमें। देन फोर्थ इज श्यामपट्ट लेख। तो हम शुरू करते हैं इस तरह से। छात्रों, जल के अणुओं की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के द्वारा हो तो उसे परासरण कहते हैं, जिसको इंग्लिश में हम ऑस्मोसिस भी लिखते हैं। तो छात्राध्यापिका श्यामपट्ट पर लिखेगी परासरण। देन उसके आगे प्लाज्मा झिल्ली में जल की गति जल में घुले पदार्थों की मात्रा के कारण प्रभावित होती है। जल के अणु वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली से उच्च जल की सांद्रता से निम्न जल की सांद्रता की ओर जाते हैं। जैसे हम ऑस्मोसिस में करते हैं ना कि हाई कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर जाएंगी। आगे टीचर क्वेश्चन पुट करती है कि कंचन आप बताइए परासरण क्या है। तो कंचन आंसर देती है कि जल के अणुओं की गति जब, तो टीचर उसको मोटिवेट करती है कि हाँ हाँ कोशिश कीजिए, तो वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के द्वारा हो उसे परासरण कहते हैं। वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली यानी कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन जिसको हम कहते हैं। तो टीचर उसको बोलती है कि शाबाश बैठ जाइए। तो छात्राध्यापिका श्यामपट्ट पर परासरण का चित्र बनाते हुए तथा मौखिक रूप से समझाते हुए, तो टीचर इस तरह से ब्लैक बोर्ड पर डायग्राम बनाएगी कि परासरण से पहले जल इस तरह से होता है इक्वल दोनों साइड, और जब परासरण होता है तो उसके बाद जल एक साइड बढ़ जाता है दूसरी साइड कम हो जाता है। तो आगे टीचर पढ़ाते हैं कि परासरण प्रक्रिया की घटनाएं प्राय तीन प्रकार की होती हैं, अल्प परासरण, सम परासरण एंड थर्ड अति परासरण। फिर आगे टीचर बोलेंगी, उनको एक्सप्लेन करेंगी अल्प परासरण। यदि कोशिका को तनु घोल माध्यम में रखा जाए तो जल परासरण की विधि से जल कोशिका में चला जाता है। जल के अणु कोशिका झिल्ली के दोनों ओर आने जाने के लिए स्वतंत्र होते हैं, पर कोशिका के भीतर जाने वाले जल की मात्रा अधिक होती है, इसलिए कोशिका फूल जाती है, जैसे किशमिश फूल जाती है। तो अब टीचर क्वेश्चन पुट करेंगे कि कविता आप बताइए परासरण कितने प्रकार का होता है, श्यामपट्ट पर लिखिए। तो टीचर ने बोला कि बच्चे श्यामपट्ट पर लिखो, तो बच्चा वो श्यामपट्ट पर लिखता है अल्प परासरण, सम परासरण एंड थर्ड अति परासरण। तो टीचर बोलते हैं कि शाबाश जाइए और बच्चे बैठ जाइए। देन आगे सम परासरण, जब कोशिका को ऐसे माध्यम में रखा जाए जिसमें बाहरी जल की सांद्रता कोशिका में विद्यमान जल की सांद्रता के बराबर हो तो कोशिका झिल्ली से जल की गति नहीं होगी। जितनी जल की मात्रा भीतर जाती है उतनी ही जल की मात्रा बाहर आती है। तो ये हो गया समपरासरण। उसके आगे अति परासरण। यदि कोशिका के बाहर वाला घोल भीतर के घोल से सांद्र हो तो जल परासरण से कोशिका के बाहर आ जाएगा। इस स्थिति में कोशिका से ज़्यादा से ज़्यादा जल बाहर आएगा तथा कम जल अंदर जाएगा। तो अब टीचर पूछते हैं कि नेहा आप बताइए अल्प परासरण के कारण कोशिका में क्या बदलाव आता है? तो नेहा जो बच्चा है वो बोलती है कि अल्प परासरण के कारण कोशिका फूल जाती है। तो छात्राध्यापिका जो बच्चा है उसकी पीठ थपथपाएंगे और बोलेंगे कि शाबाश बच्चे बैठ जाइए। तो ये हमारा लेसन यहाँ पर कंप्लीट हुआ। तो हम आगे रिकैप्चुलेट करेंगे जो भी आज हमने पढ़ा, यानी कि पुनरावृत्ति करेंगे उसकी। तो टीचर बोलेंगे कि तो बच्चों आज हमने पढ़ा कि जल के अणुओं की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के द्वारा हो तो उसे परासरण कहा जाता है। परासरण तीन प्रक्रिया से होता है, अल्प परासरण, समपरासरण और अति परासरण। अल्प परासरण में कोशिका फूल जाती है और समपरासरण में जितना जल कोशिका के अंदर जाता है उतना ही बाहर आता है, और अति परासरण में कोशिका से ज़्यादा मात्रा में जल बाहर आता है। तो ये हो गई पुनरावृत्ति। फिर मूल्यांकन करेंगे यानी कि इवैल्यूएशन, बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे कि परासरण क्या है, सेकंड अल्प परासरण क्या है, थर्ड समपरासरण से कोशिका में जल की गति कहाँ से कहाँ होगी, एंड फोर्थ अति परासरण क्या है। तो जिस तरह से बच्चे आंसर देंगे ना तो उस तरह से टीचर को पता चल जाएगी कि बच्चों ने क्या सीखा। Then गृह कार्य यानी कि होमवर्क देंगे कि छात्राध्यापिका गृह कार्य हेतु बच्चों को निम्नलिखित प्रश्न देगी। फर्स्ट क्वेश्चन is परासरण को परिभाषित कीजिए। सेकंड अल्प परासरण, समपरासरण और अति परासरण की व्याख्या करो। तो गाइज यहाँ पर हमारी वीडियो एंड होती है। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको और भी लेसन प्लान्स की वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, या फिर जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं आपके लिए डेफिनेटली वो वीडियो लाने की कोशिश करूँगी। So please do like, share and subscribe the channel for more updates. Bye bye, take care. कोशिश करूँगी।